अस्सलामुअलैकुम एंड welcome back. कैसी है मेरी प्यारी यूट्यूब की फैमिली? उम्मीद है सब ठीक होंगे, खुश होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हैं। सुबह सुबह आज मेरे किचन में जो है वो आलू के पराठे बन रहे हैं। आपको पता है यहाँ पे मौसम जो है वो बहुत ज़्यादा चेंज हो चुका है, सर्दी आ चुकी है। पाकिस्तान के जो व्यूवर्स हैं मेरे वो जो देख रहे हैं वहाँ पे तो अच्छी खासी अभी भी गर्मी है, लेकिन यहाँ पे मौसम जो है वो बहुत हद तक चेंज हो चुका है। तो आपको पता है जब भी सर्दी आती है, सर्दियों में पराठे का मज़ा जो है ना वो और ज़्यादा जो है वो आपको ना दिल करता है आपका पराठे खाएं। और यहाँ पे ना आजकल ना बारिशें बहुत ज़्यादा हो रही हैं ना, तकरीबन रोज़ ही दूसरे दिन जो है वो बारिशें हो रही हैं। कभी तो सारा सारा दिन बारिश होती है और बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, जिसकी वजह से ज़ाहिर मौसम और ज़्यादा चेंज हो गया है। अच्छी खासी यहाँ पे ना ठंड हो चुकी है अब तो, वैसे भी यहाँ पे आहिस्ता आहिस्ता और ही ज़्यादा जो है वो ठंड स्टार्ट हो जाएगी। और अब तकरीबन मार्च तक ना ऐसे मौसम रहेगा ना, ठंडा ठंडा बहुत ही ज़्यादा ना सर्दी वाला रहेगा, जो कि बहुत ज़्यादा ना मुझे लगता है डिप्रेस सा माहौल हो जाता है यहाँ पे जब सर्दियाँ आती हैं ना। एक तो जल्दी जल्दी जो है वो अंधेरा भी हो जाता है, बहुत ही कम दिन होता है ना, बहुत थोड़ा छोटा सा दिन होता है, जिसकी वजह से ऐसे लगता है कि बस पता नहीं बोरिंग सा है सारा, तो ऐसे डिप्रेसिंग सा लगता है मुझे। तो ऐसे मैं तो सच में ना सर्दियाँ बिल्कुल भी यहाँ पे अच्छी नहीं लगती मुझे। हालांकि जब मैं पाकिस्तान में थी मुझे बहुत मज़ा आता था सर्दियों में, मुझे अच्छी लगती थी सर्दियाँ, लेकिन यहाँ पे जब ठंड आती है ना तो फिर बस ना ऐसे ही ना अजीब सा हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे गर्मियों में दिन जो हैं वो बहुत ज़्यादा लंबे होते हैं ना, तो बहुत देर तक रौनक रहती है। तो सर्दियों में उतना ही छोटा दिन हो जाता है जितना कि गर्मियों में लंबा होता है, तो फिर वो इतना अजीब सा हो जाता है ना सारा माहौल। तो अभी यहाँ पे मैं बनाने लगी थी पराठे, तो मैंने सोचा कि मैं बना लेती हूँ सबसे पहले तो ये आलू के जो ना पराठे बनाने थे मैंने, इसका मसाला वगैरह मैंने तैयार किया। हस्बैंड को आज काम से छुट्टी थी तो मैंने सोचा आराम से जो है वो नाश्ता बनाते हैं, क्योंकि जिस दिन उन्हें काम से छुट्टी हो ना फिर बड़े आराम से नाश्ता वगैरह बन जाता है, वरना तो फिर बस जल्दी जल्दी होता है कि कभी उनकी रात की ड्यूटी होती है, कभी दिन की ड्यूटी ड्यूटी होती है, तो फिर वो वैसे ही मैं मैनेज करती हूँ जैसे आ, काम पे उन्होंने जाना हो। तो जिस दिन छुट्टी हो उस दिन बड़े ना आराम से आप नाश्ता करते हैं। तो आज भी छुट्टी थी उन्हें, तो मैंने सोचा कि मैं ना पराठे बना लेती हूँ। बारिश भी हो रही थी बाहर, तो बहुत आपको पता है दिल करता है <laughs> बारिश में पराठा खाने पे। अच्छा मैं ना ऐसे ही बनाती हूँ, जो भी ना फिलिंग करनी हो ना पराठे में वो ऐसे पोटली सी बना के, और ये ये ऊपर से अगर आपने आटा उतारना है तो उतार भी सकते हैं, अगर नहीं उतारना तो ऐसे प्रेस करेंगे तो ये बड़े मज़े के ना पराठे बन जाते हैं। मैंने काफ़ी ज़्यादा ट्राई किए थे फिलिंग वाले मुख्तलिफ़ तरीक़ों से, लेकिन वो फिलिंग ना बाहर आ जाती थी। एक तो वो तरीका भी है ना कि आप दो रोटी बना के उसके अंदर मसाला डालते हैं, लेकिन वो मुझे ना आ, लगता है कि मतलब <laughs> ज़्यादा मुश्किल काम है, ये ईज़ी है, तो ऐसे फिर आराम से पराठे बन जाते हैं। तो यहाँ पे पराठे वगैरह तो हमने इंजॉय किए। बाद में आपको पता है जब भी ना हस्बैंड घर पे हो ना, फिर शाविर जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा ना हो जाता है, खुश हुआ हुआ होता है कि आज पापा घर पे हैं, लेकिन फिर वो तंग भी थोड़ा ज़्यादा ही करता है। तो मुझे क्लिप लेने का टेबल पे जब मैंने पराठे वगैरह रखे तो याद ही नहीं था रहा कि मैंने क्लिप लेना है। अभी यहाँ पे मैं बर्तन वाश करने लगी हूँ।
बर्तन चूँकि बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, आपको पता है बर्तनों में माशाल्लाह से ना बहुत बरकत है। अल्लाह सब के घरों की बरकतें कायम रखे। इसका मतलब ये नहीं है कि मतलब बर्तन बर्तन ज़्यादा इसी वजह से होते हैं जब आप एक फ़ैमिली के साथ रह रहे होते हैं, आप अपनी फ़ैमिली के लिए खाना बना रहे होते हैं, अपनी फ़ैमिली के लिए ज़ाहिर एक एफ़र्ट कर रहे होते हैं, तो फिर ज़ाहिर है ये बरकत भी आपको अच्छी लगती है कि ये ज़ाहिर है आप अपनी फ़ैमिली के साथ रह रहे हो, एक अच्छा सा टाइम स्पेंड कर रहे हो। तो इसीलिए अल्लाह सब के घरों में बरकतें अता फ़रमाए। तो यहाँ पे अभी मैं सिंक क्लीन करने लगी थी, कितने दिनों से मैंने सिंक क्लीन नहीं था किया। इसका जो लिक्विड जो है ना ये डाल के मैं थोड़ी देर ऐसे रखती हूँ, तो उसके बाद जो है ना इसे क्लीन कर लेती हूँ, ये बड़ा अच्छे से ना चमक जाता है। लेकिन ये साइड से ना जो मैंने ना यहाँ पर पानी नीचे जा रहा था, तो वहाँ पे मैंने ना जो आम पैकिंग करने के लिए जो टेप हम यूज़ करते हैं वही मैंने लगा दी थी, तो वो बहुत ना पतली है, तो उसकी वजह से पानी जो है वो नहीं मतलब रुक नहीं रहा। तो अभी मैंने कोई देख रही हूँ कोई ऑनलाइन कोई ऐसी चीज़ हो ना जो यहाँ पे मैं लगा दूँ ताकि पानी जो है वो नीचे ना जाए, क्योंकि उसकी वजह से ये शेल्फ़ और नीचे वाला कैबिनेट जो है वो भी ख़राब होने का मुझे डर है। बल्कि शेल्फ़ तो जो है वो ख़राब हो चुकी है तकरीबन आधे से ज़्यादा। तो अब मैं देखती हूँ फिर अगर कोई अगर आपको कुछ पता है ना यहाँ पे मैं क्या लगाऊँ तो मुझे ज़रूर कमेंट में बताइएगा। अभी क्लीनिंग वगैरह मैंने कर ली थी, तो आपको पता है यहाँ पे कैंडल लगाना जो है वो बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि घर होते हैं छोटे छोटे और बंद होते हैं सारे, तो जिसकी वजह से खुशबू फिर थोड़ी सी हो जाती है ना, थोड़ी अच्छी स्मेल आने लगती है, वरना तो फिर अजीब सा ही ऐसे <laughs> हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने कैंडल ऑन किया और उसके बाद जो सबसे ज़रूरी काम था वो ये था। शावीर को मैं अभी उसके पापा के पास छोड़ के आई थी, क्योंकि अगर वो ये सारे स्टिकर देख लेता तो उसने कहना था एक ही बार मुझे दे दो। उसे ना स्टिकर बहुत ज़्यादा पसंद है। मैं पहले लीडल से लेके आई थी, वो मुझे बहुत अच्छे मिले थे, बिल्कुल छोटे छोटे साइज़ के थे, छोटे छोटे पत्ते बने हुए थे। वो एक एरो का था और उसमें तकरीबन दस दस पत्ते थे। तो मैंने पता नहीं क्यों उस वक्त इतने ज़्यादा नहीं लिए, मुझे लगता है मुझे ले लेने चाहिए थे, तकरीबन तीन चार ले लेती, लेकिन मैंने वो दो ही लिए थे। तो वो ज़ाहिर अब ख़त्म हो गया। शावीर को रोज़ाना का मैं एक दे देती थी तो वो फिर ना आराम से ना खेल लेता था उसके साथ। कभी कभी जब बहुत ये तंग करता है ना तो फिर ये स्टिकर काम आ जाते हैं। तो अभी ये मैं लेके आई थी, तो ये काफ़ी बड़े बड़े पत्ते थे, तो मैंने सोचा इनके मैं दरमियान में से कर लेती हूँ छोटे छोटे पीसीस, और फिर जब ये तंग ज़्यादा करें ना तो फिर अगर इसे ये पकड़ा दो ना फिर ये आराम से इनके साथ <laughs> लगा रहता है। तो इसलिए मैं ये ले आई थी ताकि अभी मैं इन्हें एक बैग में डाल के ये देखे छोटे छोटे किए हुए हैं, क्योंकि अगर मैं उसके सामने छोटे छोटे करूँगी ना फिर वो कहेगा कि मुझे सारे दो, वापस ना रखो। तो अभी वो अपने पापा के साथ खेल रहा था तो मैंने ये सारे कर लिए हैं। अब ये मैं पैक करके रख दूँगी, अब आराम से जब न उसे देने हुआ करेंगे ना तो दे दूँ, दे दिया करूँगी। बच्चों के साथ ना कभी कभी बिल्कुल भी समझ नहीं आती कि उन्हें कैसे हम बिज़ी करें, कैसे वो खेलें और थोड़ा सा टाइम हम अपने लिए निकाल सकें, बिल्कुल भी नहीं समझ आती। कभी कभार तो इतना तंग करता है शावीर, सही बात है। मैं ना मैं हालांकि उसकी माँ हूँ, मुझे नहीं पता, लेकिन मैं सही बात है तंग आ जाती हूँ, मुझे समझ नहीं आती मैं क्या करूँ। ऐसे जैसे वो रोने वाला बंदा हो जाता है ना वैसे हो जाती हूँ। और कभी कभार तो इतना अच्छा बच्चा बन जाता है, फिर मैं दुआ करती हूँ कि ये ऐसे ही अच्छा बच्चा बना रहे। तो लेकिन जो दिन ये तंग करता है ना जिस जिस दिन, उस दिन तो तो बा बिल्कुल भी ना समझ ही नहीं आती कि मैं क्या करूँ, बहुत ही ज़्यादा तंग करना स्टार्ट कर देता है ना। तो मुझे फिर समझ भी नहीं आती कि मैं इसे कैसे बिज़ी करूँ, किस तरह करूँ। फिर ऐसी छोटी छोटी एक्टिविटीज़ जो होती हैं वो भी नहीं दिमाग में आती। तो अब ये है कि इसे ना आजकल ये स्टिकर बहुत अच्छे लग रहे हैं, तो फिर स्टिकर्स ले आई थी ताकि ये स्टिकर के साथ चलो थोड़ा बहुत खेल लिया करे। अच्छा, जो जो माएँ मेरे वीडियो देख रही हैं ना, प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि कैसे बच्चों को ना थोड़ा सा मसरूफ़ किया जा सकता है, कौन कौन सी एक्टिविटी बंदा कर सकता है, तो वो ज़रूर कमेंट में बताइएगा, थोड़ी सी हेल्प हो जाती है। अभी मैं बनाने लगी थी खाना। ये मैंने पिछले दिनों ना देसी स्टोर से लेके आई थी, कद्दू लेके आई थी, तो ये अभी मैं बनाने लगी थी। ये एक लेके आई थी क्योंकि ये बहुत बड़ा था और हम दो लोगों के लिए ज़ाहिर है ये काफ़ी हो जाएगा। तो आज ना मैं आपको इसकी ना एक मज़ेदार सी recipe बताती हूँ। एक तो बहुत जल्दी बन जाता है और दूसरा बहुत ईजी है, बस आपने चीज़ें काटनी है और मज़े से जो है ना वो पका लेना है। वैसे तो मुख्तलिफ़ तरीके होते हैं, मुझे ना कद्दू में ना गोश्त डाल के पकाना बहुत अच्छा लगता था, लेकिन अब जो है ना वो मेरे हस्बैंड को अच्छा नहीं लगता कि सब्ज़ी में गोश्त वगैरह ऐड करना। वैसे वो ये तो नहीं कहते कि तुम ना ऐड किया करो, लेकिन फिर आपको पता है मैं ख्याल रखती हूँ कि अगर वो उन्होंने नहीं खाना तो फिर ऐसे फ़ायदा नहीं है, तो इसलिए फिर अब मैं सब्ज़ी अलहदा से ही बनाती हूँ। तो सबसे पहले तो मैं ये ना काट लूँगी सारे छोटे छोटे जो है कतले करके ना यहाँ पे इसमें डाल दूँगी। अब मैंने सारी चीज़ें प्याज लहसुन वगैरह जो है ना वो काट ली थी, टमाटर सब्ज़ मिर्च। तो अभी मैं आपको साथ साथ में इसकी recipe भी दे देती हूँ क्योंकि ये बड़ी मज़े की recipe है। इसमें मैं टमाटर और प्याज, सब्ज़ मिर्च, नमक, हल्दी, सुरख मिर्च सारी चीज़ें ऐड करके थोड़ा सा ऑयल ऐड करके थोड़ा सा पानी, इसे मैं स्लो आंच पे ना रख दूँगी पकने के लिए। और फिर फिर ये सारी चीज़ें जब अच्छे से गल जाएंगी, सारी चीज़ें मिक्स हो जाएंगी, बस ये recipe आपकी तैयार हो जाएगी। आपने इसे भून लेना है और ये बड़े ही मज़ेदार जो है ना वो कद्दू तैयार हो जाएगा। अच्छा, एक चीज़ का आपने ख्याल रखना है, मिर्च बहुत ही कम रखनी है, तो हल्की सी मिर्च हो ना तो मज़े की ये सब्ज़ी तैयार होती है। यहाँ पे सब्ज़ी तैयार हो चुकी है। अपना व्लॉग जो है वो भी मैं यहीं पे एंड करती हूँ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।